जिन खेलों की पूरे भारत की जनता की निगाहें हैं, Sampurnanand sports stadium Sigra Varanasi national masters athletics के द्वारा आयोजित थर्ड नेशनल मास्टर्स, जहां पे बहुत सारे अधिकारी यहां पर। आज मैं SushilTiwari एक ऐसा इंटरव्यू जो कि नरेंद्र मोदी जी खेलों को प्रोत्साहन दे रहे हैं, और मैं यहीं से मेरे साथ कृष्णानंद उपाध्याय सर, रामफल शर्मा सर और नन्हे सर हैं, और मैं इन्हीं से जानूंगा कि तैयारियां कैसी हैं। और लगभग अ, चार महीने से ये लोग लगे हैं, पूरे भारत के लोगों की इस पर निगाह है और पूरे भारत के दिग्गज नेताओं का यहाँ पे जमावड़ा लगने वाला है। इस टूर्नामेंट के रूपरेखा के कर्णधार और उसको देखने के लिए दिल्ली से जो टीम आई है, रामफल शर्मा है, और तैयारियां कैसी है?
मैं Ramphal Sharma, secretary general national master athletic association, और मैं यहाँ का आकर के देख रहा हूँ। पहले तो मेरे को बहुत इतनी अच्छी खुशी हुई है कि आप लोगों का ये हमारे साथ में मिलना, हमारे साथ में सहयोग करना, तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बधाई देता हूँ और पूरे देश की तरफ से, पूरे नेशनल मास्टर एथलेटिक एसोसिएशन की तरफ से बधाई देता हूँ कि आप इतने सक्रिय हो हमारे इस कार्य को संपन्न कराने के लिए, इतना इसको प्रोत्साहन देने के लिए, तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत सारे शिष्य ओलंपिक खेलों का हिस्सा हैं और इसके साथ साथ बहुत सारे ओलंपियन हैं, अंतर्राष्ट्रीय कोच भी हैं। और सर मैं आपसे जानना चाहूँगा तैयारियां कैसी हैं?
तैयारियां हम लोग लगे हुए हैं कि जितना बढ़िया से बढ़िया इसको कर सकें, पूरा अबाध गति से लगे हुए हैं कि बढ़िया से बढ़िया करें कि ऐसा तैयारी और कहीं न हुई हो। सबसे पहले आपने कहा था परिचय के लिए, तो मैं अपना परिचय देना चाहता हूँ। मेरा नाम नन्हे सिंह है। मैं इस मास्टर एथलेटिक एसोसिएशन का उत्तर प्रदेश का अध्यक्ष हूँ और बेसिकली मैं कोच हूँ। कई अंतर्राष्ट्रीय राष्ट्रीय खिलाड़ियों को मैंने तैयार किया है। ओलंपिक में भी कई मेरे खिलाड़ी रहे हैं, Asian Games, Commonwealth, world championship, इन सारे जगहों पर हमारे खिलाड़ियों ने प्रतिभाग किया है। हमें बड़ी खुशी हो रही है। जो साथी हैं रामफल शर्मा जी, जो मास्टर जनरल एथलेटिक एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी हैं, और K n Upadhyay जी, जिन्होंने अथक प्रयास कई दिनों से लग के कर रहे हैं। इस एज में इतना प्रयास करना, इतना मेहनत करना बहुत कम लोगों के बूते की बात है। तो और एक ऐसा मौका मिला है बनारस के लिए। ये बनारस तो विश्व के सबसे प्राचीनतम नगरी है और समय समय पर अपने जौहर का जहूर यहाँ के लोगों ने दिखाया है।
नरेंद्र मोदी जी का
और हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री, बनारस के सांसद, जितना कार्य उन्होंने बनारस में करके दे दिया, आज तक कभी हुआ नहीं था। और इतना उम्मीद जगी है खिलाड़ियों को, विशेषकर खिलाड़ियों को अलग बुला बुला के, एक मेरे परिवार का ही लड़का शिवपाल सिंह ओलंपिक में जाने से पहले उन्होंने बात किया था, फ़ोन पर उन लोगों से बात किया, उन्होंने इतना बढ़िया इस ढंग से उन्होंने मोटिवेट किया खिलाड़ियों को। खिलाड़ी एकदम गदगद हैं कि इस तरह का हमको नेतृत्व मिल रहा है और उनके दिशा निर्देशन में बहुत बढ़िया कार्य करेंगे हम लोग। और यह तैयारी के लिए हम लोग लगे हुए हैं, जितना बढ़िया से बढ़िया कर सकें करेंगे। और
कृष्णानंद सर, मैं आपसे जानना चाहूँगा, तैयारियां लगभग पूरी हो चुकी हैं और अंतिम रूप भी इसको अब दिया जाना बाकी है। मैं आपसे जानना चाहूँगा इवेंट से जुड़ी बात।
मैं Krishnanand Upadhyay, master athletic association Uttar Pradesh का जनरल सेक्रेटरी और senior joint secretary national master athletic association का हूँ। चार महीने पहले हम लोगों की एक मीटिंग हुई नेशनल मास्टर एथलेटिक चैम्पियनशिप कराने के लिए। तो हमने कहा सेक्रेटरी जनरल महोदय से कि ये जिम्मेदारी Uttar Pradesh master master athletic association of Uttar Pradesh को दिया जाए, क्योंकि बनारस की नगरी, बनारस के सांसद हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं। इस समय वो बहुत ही खेल में रुचि ले रहे हैं, बहुत ही सहायता दे रहे हैं। तो हम लोग, हमारे कहने के अनुसार जो है हमारे सेक्रेटरी जनरल महोदय जी ने इस प्रतियोगिता कराने के लिए बनारस में दिए। मैं उनका बहुत ही शुक्रगुजार हूँ, धन्यवाद देता हूँ। और आज दिल्ली से आए हुए हैं, कल से ही दिल्ली से आए हुए हैं इंस्पेक्शन के लिए, तैयारी के लिए। हमारे साथ master athletic association of Uttar Pradesh के श्री नन्हे सिंह जी भी बहुत ही, जो कि ओलंपियन प्लेयर, एशियन प्लेयर और अंतर्राष्ट्रीय कोच हैं, इन्होंने पैदा किया है, मतलब कि सिखाया है, इनके शिष्य लोग गए हैं। तो हम लोग दोनों लोग मिल करके बहुत बड़ी तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि ये प्रधानमंत्री जी का क्षेत्र है। सबकी नज़र इस third national master athletic association के ऊपर है, क्योंकि ये वर्ल्ड की सबसे पहली मीट है कि इतनी स्ट्रेंथ जो है आज तक किसी भी एसोसिएशन के या किसी भी खेल में नहीं होता है, जो कि बहुत ही सौभाग्य है कि जो बनारस को मिला है।
और सर, काशी नगरी के लिए बहुत बड़ी सौगात है और जो लोग देख रहे हैं पूरे भारत व पूरा विश्व आपको देख रहा है। मैं चाहूँगा नन्हे सिंह जी क्या कहना चाहेंगे?
मैं यह कहना चाहूँगा कि खिलाड़ियों के लिए कि सबका साथ हो, सबका विश्वास हो, यह प्रेरणा लेकर खिलाड़ियों से यह लेकर, यह नारा लेकर चलना है कि खेल एक ऐसी विधा है जिसके बदौलत जीवन के हर क्षेत्र में इंसान अपनी कामयाबी को प्राप्त कर सकता है। खेलों का एक ये है कि उठा लो लंगोटा, दिखाने चलो कुछ, मनुज हो तो पौरुष अखाड़े की ओर। विशेषकर मैं रहने वाला चंदौली जनपद दानापुर ब्लॉक में गांव डभरिया का निवासी हूँ। मेरे पिताजी भी पंचानवे से सौ साल आयु वर्ग में इसमें प्रतिभाग करते हैं और इसमें भी करेंगे और उम्मीद है कि अच्छा करेंगे। खेलो इंडिया अभियान से वो जुड़े हुए हैं और इसके लिए मैं यह कहूँगा कि हमारा जो मोटो है कि या बुजुर्ग लोग भी जो गांव में रह के इसमें अगर लगे रहेंगे तो दवाइयों से जान बच जाएगा, जो लग रहे हैं रोगों से छुट्टी मिल जाएगी। यही मेरा काम। इसमें आवें, खेलें, प्रतिभाग करें, उनको देख करके आने वाली जनरेशन जो है वह अपने सफलताओं को चूमेगी और हमारे उद्देश्य को, देश के उद्देश्य को, खेलो इंडिया के उद्देश्य को, हमारे इस एसोसिएशन के उद्देश्य को पूर्ण करेगी।
और फिर एक बार सर मैं आपसे जानना चाहूँगा, इस इवेंट से जुड़ी जानकारी लोगों तक आप साझा करें।
एक्चुअली सुशील जी, ये नेशनल मास्टर एथलेटिक एसोसिएशन है। मास्टर का मतलब है कि कंप्लीट मैन। ये 35 साल से हम स्टार्ट कराते हैं और 100 साल तक का जो भी बुज़ुर्ग होता है या जो साल का हमारा यंग बोलते हैं हम तो उसको, तो वहाँ तक हम ये कराते हैं। इसमें पाँच पाँच साल का गैप होता है, 35 से 40, 40 से 45, 45 ऐसे पाँच पाँच साल के गैप में हम एक ग्रुप बनाते हैं और उस ग्रुप का ही कंपटीशन होता है। जैसे 35 से 40 के बीच का कंपटीशन होगा, 40 से 45 का कंपटीशन होगा। इस तरह से इसका एक कराने का एक स्टैंडर्ड है। दूसरा बात ये है कि ये कुल मिलाकर के ये स्वास्थ्य अवेयरनेस की एक मैसेज है। अगर हम लोग ग्राउंड से टच रहेंगे, हम ग्राउंड में सुबह शाम टहलेंगे तो हम स्वस्थ रहेंगे। और भारत सरकार का भी, माननीय मोदी जी का भी ये एक सपना है कि हिंदुस्तान स्वस्थ रहे। इस स्वच्छता के में हमारा भी एक हिस्सा है। हम काफ़ी सालों से करा रहे हैं, लेकिन ये भी हमारा एक स्वास्थ्य अभियान का एक हिस्सा है। हम इसमें चाहते हैं कि भाई हर आदमी थोड़ा सा अपना समय निकाल के अपने स्वास्थ्य के प्रति, हम काम तो बहुत करते हैं, हम ऑफिस में भी काम करते हैं, खेत में भी काम करते हैं, लेकिन थोड़ा सा समय निकाल के हम अपने स्वास्थ्य के प्रति अवेयर रहेंगे, हम खुश रहेंगे। माना एक आदमी बीमार पड़ जाता है और उसका लड़का कलेक्टर है, एसपी है, कुछ भी बड़ा पद हो छोटा पद हो, वो अपने मानसिक रूप से परेशान हो जाता है कि भी मेरे पिताजी के बीमार हैं, ये हैं, तो उसके काम में बाधा आती है। अगर उसके पिताजी स्वस्थ होंगे तो वो अपने काम को बड़ा उत्साह से करेगा और घर में खुशहाली रहेगी, बच्चों के साथ वो खेलेंगे। तो हमारा ये है कि पूरा देश खुश रहे, खुशहाली रहे, और ये हमारा इसका मेन मकसद यही है। और दूसरी बात ये भी है, आज डायरेक्ट इनडायरेक्ट हम देश के लिए कम से कम 50 लाख रुपए पर डे सेविंग कर रहे हैं। यही दस हज़ार लोग अगर गोलियां खाते हैं, रोज़ के सौ दो सौ रुपये की गोली खाते हैं, तो कितना बड़ा इन्वेस्ट होता है। ये अगर इन गोलियों से दूर रहते हैं तो देश के प्रति हमारा, हम तो इसमें ही खुश हैं। हम ये जो कार्य कर रहे हैं हमारे देश के लिए पचास लाख रुपए पर डे हम सेविंग कर रहे हैं, तो ये हमारा एक कंट्रीब्यूशन है तो इसलिए हम बहुत उत्सुकता से, खुशी से, मैं खुद एक अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी रहा हूँ और लगातार 10 साल इंडिया चैम्पियन डिकैथलॉन में रहा हूँ, जिसमें 10 इवेंट होते हैं। तो मेरा खेल के प्रति इतना लगाव है बचपन से ही। अभी रिसेंटली मेरा बेटा इंडिया चैम्पियन बना है, यमनदीप शर्मा, वो डिकैथलॉन में चैम्पियन बना है, जो कि डिकैथलॉन में चैम्पियन बनना कोई आसान बात नहीं है, 10 खेल होते हैं उसमें। तो दो बार लगातार विद इन 15 डेज दो बार इंडिया चैम्पियन हुआ है। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि हम लोग खेल से जुड़े हैं, खेल से जुड़ा रहना चाहिए और ये देश के लिए भलाई है। अगर हमारा देश खुशहाल होगा, खुश होगा, तो हम प्रगति करेंगे। और यही हमारी ये फ़िलहाल माननीय प्रधानमंत्री जी का सपना है और उस सपने के लिए हम भी सोचते हैं कि कुछ तो कंट्रीब्यूशन करें, कुछ तो करें। और जीवन में आए हैं तो हमारा कुछ करना है, भगवान ने इतना कुछ दिया है तो हमारा फ़र्ज़ भी बनता है कि हमें कुछ न कुछ करना चाहिए। ये हमारा एक माध्यम है। और इसमें भाई K n Upadhyay जी ने मेरे से रिक्वेस्ट किया कि सर हम बनारस में ये आयोजन कराना चाहते हैं। माननीय हमारे सीनियर कोच हैं नन्हे सिंह जी, इनसे भी कंसल्ट हुआ तो नन्हे सिंह ने भी कहा कि हम बहुत बढ़िया आयोजन करेंगे। तो हमने एग्जीक्यूटिव बॉडी बुला करके और एक निर्णय लिया कि हम बनारस में ये कराएं। आदरणीय प्रधानमंत्री जी का क्षेत्र भी है और एक अच्छा मैसेज आएगा देश के लिए, देश हित के लिए अच्छा मैसेज आएगा। तो हम इस ये सपना सोच के कराया है और मैं यहाँ आकर के बड़ा खुश हूँ, संतुष्ट हूँ। K n Upadhyay जी का, कोच साहब का जो कार्य किया है, जो इन लोगों ने मेरे को लिस्टें बताई हैं कि ये काम ऐसे होगा, ये काम ऐसे होगा, ये कुछ काम कर लिया है, थोड़ा बहुत कुछ काम बाकी बचा है, उसको पूरा करना है। तो मैं पूर्णतः संतुष्ट हूँ और हमारा आने वाला टाइम में बहुत शानदार और बढ़िया होगा, ये भगवान से प्रार्थना करते हैं। और सुशील जी आपको फिर एक बार मैं धन्यवाद देता हूँ, क्योंकि आप लोग हमारे को अगर इतना मोटिवेट कर रहे हैं तो हम पता नहीं क्या कर देंगे।
देखिए आज का ये 2000 मीटर अंडर 16 गर्ल्स की कैटेगरी में संपन्न हो जाएंगे।
देश के लिए हम कुछ भी कर कर गुजरेंगे अगर आप लोगों का ऐसे हमारे साथ में साथ रहा तो।
1500 मीटर ऑल एज ग्रुप का हमारा प्रारंभ होगा।
All the best and best of luck. आप लोगों को भी बहुत धन्यवाद।
20 बॉयज 20 गर्ल्स category, boys under 20, girls under 20, 1500 metre race final.
सिगरा स्टेडियम का यह कारवां 27 नवंबर से शुरू होगा और भारत के दिग्गज लोगों से मैंने बात की और यहाँ पर मैं ज़रूर चाहूँगा आप आएँ और यहाँ का हिस्सा बने।
Team manager participant का ध्यान दें, आपका अगला इवेंट जो है पंद्रह सौ मीटर होगा।
और मैं ज़रूर चाहूँगा भारत के दिग्गज दिग्गज नेताओं का जमावड़ा होगा, जहाँ पर उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम तक का आगमन होगा।
हमारे ऑफिसर बच्चे साथ कैंप जा रहे हैं, आप लोग अपना वहाँ नाम लिखाएं और भाग लें।
मैं ज़रूर चाहूँगा मेरे वीडियो को देखें और शेयर करें।
पंद्रह सौ मीटर ऑल एज ग्रुप और ट्रिपल जंप भी वहाँ पे जितने हमारे ऑफिशियल पहुँच रहे हैं, आप लोग ट्रिपल जंप में जिसको भाग लेना है, बॉयज ट्वेंटी एटीन, गर्ल्स ट्वेंटी और एटीन, इस चार ग्रुप में होगा।
एक अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ियों की जमघट यहाँ पे लगी है और जो कि आज इस खेल के सूत्रधार के पहले मसीहा हैं। और मैं बताऊं, भारत के लिए एक ऐसा गौरवशाली क्षण है, काशी नगरी के लिए ये बहुत बड़ी बात है।
तो चारों ग्रुप के लोग वहाँ पे रिपोर्ट करें, हमारे ऑफिसर वहाँ पहुँच रहे हैं।
मैं SushilTiwari ज़रूर चाहूँगा मेरे वीडियो को देखें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।
आपने टाइम सिस्टम है ये इवेंट, तो आप जाएं ताकि इसको समय से हम लोग संपन्न कर सकें।
जय हिंद, जय भारत।
धन्यवाद।
सर, इतना समय देने के लिए मेरे चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।